नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the khabardar news. तो चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
रीवा eco park Bihar नदी के टापू पर बने ईको-पार्क का लोकार्पण आज। चलिए जानते ए टू जेड विस्तार से। रीवा में पर्यटन की गतिविधियों को नई गति प्रदान करने के लिए उद्देश्य से ईको-पार्क का निर्माण किया गया। सैर सपाटे की गतिविधियों के साथ ईको-पार्क के आधुनिक एडवेंचर गतिविधियों को भी प्रमुखता दी गई, जो हर उम्र के सैलानियों को आकर्षित करेगी। ईको-पार्क का लोकार्पण आज चौबीस सितम्बर को शाम साढ़े पाँच बजे विधानसभा अध्यक्ष गिरीश गौतम करेंगे। कार्यक्रम की अध्यक्षता जनसंपर्क तथा लोक स्वास्थ्य अभियांत्रिकी मंत्री राजेंद्र शुक्ला करेंगे। इस अवसर पर विशिष्ट अतिथि के तौर पर सांसद जनार्दन मिश्र, विधायक गुढ़ नागेन्द्र सिंह, विधायक मनगवा पंचूलाल प्रजापति, विधायक सिरमौर दिव्यराज सिंह, विधायक त्योंथा श्यामलाल द्विवेदी, विधायक मऊगंज प्रदीप पटेल, विधायक सिमरिया के पी त्रिपाठी, अध्यक्ष नगर निगम वांटकंश पांडे, अध्यक्ष जिला पंचायत श्रीमती नीला कोल, जिला भाजपा अध्यक्ष डॉक्टर अजय सिंह, उपाध्यक्ष जिला पंचायत प्रणव प्रताप सिंह, कमिश्नर रीवा संभाग अनिल सुचारी, कलेक्टर श्रीमती प्रतिभा पाल, पुलिस अधीक्षक विवेक सिंह, आयुक्त नगर निगम श्रीमती संस्कृति जैन, सी एफ राजेश कुमार राय एवं वार्ड क्रमांक उन्नीस के पार्षद समीर शुक्ला उपस्थित रहेंगे। उल्लेखनीय है कि ईको-पार्क की परिकल्पना एवं विकास के जनसंपर्क मंत्री श्री शुक्ल की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। रीवा जिले में महानगर की तर्ज पर विकसित होने वाला प्रदेश का यह पहला ईको-पार्क होगा। कार्यक्रम में सुश्री शैले कामले, ऋषि सिंह और, और सुश्री हैडी मन द्वारा संगीतमय प्रस्तुत की जाएगी। पर्यटन के क्षेत्र में रीवा का ईको-पार्क का नया आयाम स्थापित करेगा। जनसंपर्क मंत्री श्री शुक्ल ने कहा, ईको-पार्क से रीवा में पर्यटन की गतिविधियों को बढ़ावा मिलने के साथ ही रोजगार के अवसरों का भी सृजन होगा। बीहर नदी के तट पर स्थित ईको पार्क ईको पार्क की परिकल्पना में देश के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन को भी ध्यान में रखकर सुविधाएं विकसित की गई हैं। यह रीवा को देश के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय मानचित्र में भी पहचान प्रदान करेगा। आइए विस्तार से जानते हैं रीवा के ईको-पार्क के बारे में। मध्य प्रदेश इको पर्यटन विकास बोर्ड एवं रीवा लीजर प्राइवेट लिमिटेड के माध्यम रीवा शहर के बीहर इको पर्यटन एवं एडवेंचर पार्क का निर्माण D B F O T model पर जन भागीदारी से किया गया है। रीवा शहर से निकलने वाली बीहर नदी के टापू पर पाँच पॉइंट बीस भूमि पर ईको-पार्क विकसित किया गया है। ईको-पार्क में सभी के मनोरंजन और सुकून की जरूरी चीजें उपलब्ध कराए जाने का प्रयास किया गया है। प्राकृतिक वातावरण के साथ ईको-पार्क के एडवेंचर स्पोर्ट्स गतिविधियों की विकसित की गई हैं। ईको-पार्क की जिप लाइन, स्काई साइकिलिंग, रॉक क्लाइम्बिंग, कमाण्डो क्रॉसिंग, बर्मा ब्रिज, रोप कोर्सेज, छोटे बच्चों के लिए आधुनिक झूले के साथ कई मनोरंजक सुविधाएं हैं। पर्यटकों के लिए शानदार विश्व स्तरीय कैफे, मल्टी म्यूजियम, रेस्टोरेंट, साथ ही विंध्य और मध्य प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों के प्रसिद्ध स्थानीय व्यंजनों का लुत्फ भी पर्यटन उठा सकेंगे।
एम पी के रीवा सिटी में रहने वाली पब्लिक को एक चीज की बेसब्री से इंतजार है, वो है बीहर रिवर फ्रंट और नदी में मौजूदा टापू बन रहा है। इको पार्क इस प्रोजेक्ट को शुरू होने और पूरा होने में थोड़ी देर की हुई, लेकिन इंतजार फल मीठा होता है। अब चौबीस सितंबर को इसी खूबसूरत पैटर्न इको पार्क का लोकार्पण हो रहा है। इसके साथ ही गुजरात के साबरमती रिवर फ्रंट के इंपीरियल बीहर रिवर फ्रंट का काम भी जो जोरों से चल रहा है। रीवा सिटी से गुजरने वाली बीहर नदी एक छोटा टापू यानी आइलैंड है। पहले यहाँ तक जाने के लिए कोई रास्ता नहीं था, यहाँ जाने का कोई मतलब भी नहीं था। फिर इसे दूर से देखने पर भी आकर्षण केंद्र था। जनसंपर्क मंत्री एवं रीवा विधानसभा के बी जे पी एम एल ए राजेंद्र शुक्ला को एक आइडिया आया और वो आइडिया बड़ा ही विजनरी था। उन्होंने बीहर नदी के तट और खूबसूरत बनाने और इस आइलैंड को पार्क में तब्दील करने के लिए पूरा जोर लगा दिया। इस सालों की कड़ी मेहनत के बाद जो परिणाम आया वह बड़ा खूबसूरत निकला। टापू को इको पार्क बनाने में पच्चीस करोड़ रुपए का बजट तैयार किया गया। आज से आठ साल पहले यानी दो हज़ार चौदह में इको पार्क डेवलपमेंट के लिए मध्य प्रदेश सरकार से स्वीकृति मिली, लेकिन स्वीकृति मिल जाने पर डी पी आर तैयार होने से भरा रहा आसान नहीं हुई। सब कुछ ठीक चल रहा था। फिर टापू पर तीन करोड़ रुपए की लागत से एक झूला का पुनर्निर्माण किया गया, जो अपने आप में बेहतरीन आर्किटेक्चर था। नदी के तट पर टापू पर तीन करोड़ रुपए की लागत से एक झूला का पुनर्निर्माण कर दिया गया, जो अपने आप ही एक बेहतरीन आर्किटेक्चर था। मगर दो हज़ार सोलह में भयंकर बाढ़ आई और उसकी चपेट में वह हैंगिंग ब्रिज आ गया। उस दिन से सिर्फ वह पुल नहीं टूटा, उन लोगों से भी उम्मीद टूट गई थी जो हमेशा रीवा को एक खूबसूरत शहर बनाने के लिए काम करते थे। साल दो हज़ार उन्नीस में मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार आई और रीवा जिले के पार्टी को एक भी सीट नहीं मिली। नतीजन सरकार ने इस प्रोजेक्ट को टर्मिनेट कर दिया, लेकिन अगले ही साल सत्ता परिवर्तन हो गया। फिर क्या, दो हज़ार इक्कीस में वापस प्रोजेक्ट का काम शुरू हो गया, जो अब पूरा होने को है, जिसे मध्य प्रदेश का इको जिसे मध्य प्रदेश इको पैटर्न विकास बोर्ड एवं Rewa leisure private limited control करेगा। सबसे पहली चीज को खुद इको पार्क और चारों तरफ से बहती बीहर नदी की सुंदरता, इसके बाद यहाँ कैटोरियम, ट्री हाउस, बच्चों के खेलने कूदने बंदोबस्त, एडवेंचर स्पोर्ट्स जैसे जिप लाइन, स्काई साइकिलिंग, रोप कोर्स और बहुत कुछ है। बने रहे the khabardar news के साथ। धन्यवाद।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।